हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक नियू रिस्पी लेकर आई हूँ और मैं इस वीडियो में आपको अच्छानक महमान आने पर पांस मिनट में आलू के की रिस्पी टेस्टी नास्ति कैसे बनाए मैं इस वीडियो में सिखाऊंगी तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर मेरे चैनल पर नहीं तो प्लीज चैनल को सिस्क्राइब कर लें तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टाट करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हमने आपर यह नॉर्मली जो सभी के घरों में उपलब्द होता है इसी मसीन पर हम आलू को हाथों से रगर रगर कर इसे पतल कर लेंगे देख सकते हैं दोस्तों यहां पर इस मसीन पर पतले पतले सलाइसेस में कट रहे हैं इसी तरीके से आपको सभी आलू को पतले सलाइसेस में इस परकार से कट कर लेना है उसके बाद दोस्तों एक कोटोरे में हम सभी पतले पतले कटे हुए सलाइसेस को एक पानी म नास्तिक कृइस्पी और अब हम कटे हुए आलू को इसमें डाल देंगी और डालने के बाद दोस्तों इसे तक जिटने भी से की वह शाप हो यह आ जो फ सर्थार कि बाद देख सकते हैं अलू में सारी द्चकत की निकल चुका और अब इसमेंट पारood निकल देंगे निकाल देंगे सभी आलू को दोस्तों इसमें का पानी अच्छी तरीके से निचोड कर निकाल लेने हैं तभी हमारे नास्ते क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगे तो हमने यहां पर दोस्तों देख सकते हैं अच्छी तरीके से आलू में का पानी हमने निकाल लिए हैं अब हम इस तोरे में सभी को रख लिए हैं अब इस पतले स्लाइसे अलू कटे हुए अब एक थाली में हमें डालने हैं और थाली में रखने के बाद दोस्तों इसे टेस्टी बनाने के लिए इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे तो सबसे पहले हाफ टी स्पून गुल मिर्च पाउडर और बरीकी से कटे हुए हरी मिर्च इसके जगह पे आप लाल मिर्च भी पाउडर या कुटी हुई डाल सकते हैं अब इसमें दोस्तों हम चार चमच मके कांटा डालेंगे दोस्तों हम थोड़े और टेस्टी बनाने के लिए हाफ टी स्पून काला नमक एड़ करेंगे अब हम इसमें थोड़े फ्रेश धनिया पती एड़ कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से सभी मसाले को आलू महमें मिक्स कर लेने हैं दोस्तों जब आपके घर में अचानक महमान आ जायें तो इस परकार से आप पतले शिलाइसे अलू के काटकर इसे अची तरीके से बनाकर टेस्टी महमानों को खिला सकते हैं अब हमने अच्छी तरीके से इसे mix कर दी हैं और इसे भी हमें 5 मिनट तक छोड़ देने हैं ऐसे ही 5 मिनट के बाद दोस्तों देख सकते हैं अब हम इसमें हाथों से निचोड़िएगा तो इसमें पानी गिरने लगेंगे तो सभी आलू के पतले पतले स्लाइसेश को हमें अच्छी तरीके से निचोड़ कर गोल बना लेने हैं इस परकार से और सेम प्रोसेट दोस्तों है सभी को इसी परकार से आपको बना लिने हैं देख सकते हैं दोस्तों हमने सभी आलू को अच्छी तरीके से गोल गोल बना लिये हैं अब यहां पर दोस्तों हमने तेल को अच्छी तरीके से गर्म कर दिये हैं, गैस का फ्लेम दोस्तों हाई होना चाहिए और तेल भूती ज़्यदा गर्म होना चाहिए, अब हम इसमें सभी आलू को इसमें डालेंगे, अब हम इसे थोड़े पकने के बाद इसे हम इधर उधर उ आतिया है कि इस तेल में जाग जाग आ रहे हैं, आलू को पकते समय, जब दोस्तों आलू में अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तो यह जो तेल में का जागे वह खत्म हो जाएगा, तो समझ जाएगा कि आपके आलू अच्छी तरीके से पकर त्यार हो चु बनकर तयार हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे, दोस्तों इसका कलर बहुत ही ज़्यादा अकार्शक और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा क्रेश्पी और टेस्टी लगेंगे, तो इसे आप अपने घरों में एक बार जरू ट्रै कीजिएगा, इसी तरीके से आपक दोस्तों सुनिये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है, देख सकते हैं दोस्तों इसका आवाज भी काफी बढ़िया है और यह अंदर से भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से चुर्चूरे पकर या तयार हो चुका है, तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसे लगी, क खंटी को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली हरीक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे थैंक्स फूर वाचिंग इस वीडियो